हेलो एब्रिवन वेल्कम बैक टो में चैनल आज की इस वीडियो में आपको एशिन ब्रैडल मेकप करना चाहूंगी चलें स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो सबसे पहले मैंने अपनी फ्रांजिशन शेड के लिए कॉन्टॉरिंग का शेड लिया है जो के लाइटर है और क्रीस लाइन पर ये मैं अप्लाए कर रही हूँ इसके बाद मैंने एक फ्लैट ब्लैंडिंग ब्रैश से एक टोन डारकर शेड लिया है क्रीस लाइन पर फिर मैं आप्लिकेटर से फिल्वर शेड अपलाए करें हूँ क्रिस्टीन ब्रैंड का मैंने यह फिल्वर शेड लिया है काफ़ी पिग्मेंटिटिट है इसको मैं अच्छे तरीके से अपलाए करें हूँ ब्लैंड करें हूँ equally डोनो साइट्स पे जो भी डस्ट आफ कर रही हूँ फॉल आउट था शेड क्रिस्टीन का ब्लैक केक लाइनर लिया है मैंने वो जीरो नमबर ब्रेश से मैं अपलाई कर रही हूँ चाज यहाँ पर मैंने लैश लाइन को फॉलो करना है और इसका कॉर्णनर बनाया है मैंने इसको मास्किंग टेप को फॉलो करते हूँ यह ब्लैंडिंग ब्रेश लिया है यह एंगिल ब्रेश है उसकी हल्प से मैंने इसको मर्ज कर दिया है ब्लैक लाइनर को इसके कॉर्णनर पे मैंने मर्ज लोग दिया है जैसे के प्रोमो में भी मैंने शो किया है और मैं इसको अपर लाइन साइट पे ब्लैंड करूंगी जिससे ही एक मर्ज लोग फील हो रहा है मैं रिफ्रेश कर रही हूँ जो भी मुझे फील हो रहा था कि सिल्वर शेट मेरे लाइनर पे अप्लाई हो गया है यहां मैंने लाइश ग्लू अप्लाई किया है चंकी ग्लीटर अप्लाई करने के लिए और इसके उपर मैंने चंकी ग्लीटर सेम शेट के ही अप्लाई किया है सिल्वर में है यह और आप इनमें ड्रेस के अकॉर्डिंग भी भी मैचिंग का अप्लाई कर सकते हैं आपे इसमें भी डबल शेड़ आ रहे हैं सिल्वर के साथ लाइट ब्लू शेड़ आ रहा है आज यू कन सी इन इस वीडियो यह मैंने रिमूफ कर दिया है टेप को कॉर्नर से और जो भी मैं सब था वो मैं कॉटन बट की हल्प से उसे र अपलोग शेड़ ब्लाईश ओन यूज़ आ चाते हैं तो भी कर सकते हैं मैंने एक मिनी ब्र्श लिया है उसे मैं हाईलेटर को लोड लट लाइच लाइन पे भी अपलाई कर रही हूँ यहाँ प히 मैंने लाइनर का वही विंग ब्रश लिया है जिसको मैं हाफ लोर लड ला लेश ग्लू अप्लाए कर रही हूँ लेश क्रिस्टीन की और यहां मैंने मिंक लेश अप्लाए की हैं यह हमारा फाइनल लोको फुली आज की वीडियो से आपने कुछ न कुछ न कुछ जरूर सी का होगो डून फोरकेट तो सबस्क्राइब मैं चैनल थैंक्स फॉर